Hey what's up guys, तो क्या हाल चाल आप सभी के। सो गाइस, मैंने एक पहले वीडियो बनाई थी हमारे boya by M1 mic पे और उस पर आपका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला, काफ़ी आपका अच्छा सपोर्ट मिला उस वीडियो पर मेरे को, तो उसके लिए थैंक यू वेरी मच। और गाइस, इस वीडियो में क्या करने वाले हैं, boya by M1 mic का एक ऑडियो टेस्ट करने वाले हैं और काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में करने वाले हैं, ताकि आपको डीपली पता चल जाए कि इसका जो ऑडियो हो कितनी अच्छी तरह से वर्क करती है और इसका जो नॉइज़ कैंसिलेशन है वो किस तरह वर्क करता है। गाइस, यदि आप boya by M1 mic purchase करने के बारे में सोच रहे हैं तो इस टेस्ट को आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ये टेस्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। सो गाइस, मेरा नाम है शर्मा और आप देख रहे हैं Techno Talk. So let's talk about tech. Guys, यदि आप boya by M1 mic use करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको एक टिप दे देता हूं। और आप कोई भी कॉलर माइक हो, चाहे बोया का या फिर और कोई भी कंपनी का माइक यूज़ करते हैं, कॉलर माइक यूज़ करते हैं, तो उसके लिए ये टिप अप्लाई होती है। यदि आप माइक को इन हैंड रखते हो तो जो आपको आउटपुट मिलता है ना वो काफ़ी अच्छा मिलता है। वैसे मैं आपको कॉलर में भी लगा के दिखा सकता हूँ कि कैसा आपको आउटपुट सुनने को मिलने वाला है। सो गाइस, माइक को कॉलर में लगाने के बाद कुछ इस तरह का आपको आउटपुट मिलता है। और बट यदि आपको काफ़ी क्लियर साउंड चाहिए, जैसे कि आप क्या करते हैं कि फेस कैम नहीं करते, आप कोई ऐसी वीडियो एडिटिंग करते हैं जहाँ पर आपको सिर्फ अपनी ऑडियो चाहिए होती है, तो वहाँ पर आपको क्या करना है, माइक को हाथ में पकड़ के यूज़ करना है। जैसे कि मैं फिलहाल निकाल लेता हूँ माइक को। और गाइस, अब फिर से आपको जो साउंड सुनाई दे रही है वो मैंने हाथ में रखा हुआ माइक को आप सुन सकते हैं, काफ़ी क्लियर हो जाती है। सिंपल से इसका यही मतलब है कि जब भी आप मान लीजिए कोई फेस कैम नहीं करते हैं तो आपको माइक को हाथ में पकड़ रखना है, जिससे कि जो आउटपुट है वो काफ़ी आपको अलग देखने को मिलता है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का देखने को मिलता है। तो यही आपको ट्रिक यूज़ करनी है। बाकी यदि आप मान लीजिए कॉलर में भी सेट करते हैं, काफ़ी सिचुएशन ऐसी भी आती है जहाँ पर आपको कॉलर में सेट करना पड़ता है, तो वहाँ पर तो आपको वैसे भी कोई ऑप्शन नहीं मिलने वाला। तो गाइस, अब हम करते हैं अपना पहला टेस्ट। और ये जो पहला टेस्ट आता है वो आता है फ़ैन टेस्ट। सब मेरे को ये फ़ैन टेस्ट कम और फनी टेस्ट ज़्यादा लग रहा है। क्यों? उसका एक पीछे रीज़न है, एक सिंपल सा लॉजिक है भैया कि आपके पास कॉमन सेंस तो होगी।
नहीं।
आप यदि यूट्यूब की वीडियो बनाते हैं तो आप फ़ैन थोड़ी ऑन करने वाले हो, आप अपनी जो ऑडियो से ख़राब थोड़ी करने वाले हो भैया। बट फिर भी हम ये टेस्ट करने वाले हैं क्योंकि क्या पता आपके आसपास के रूम में फ़ैन चल रहा हो, उसकी साउंड आपको अपने रूम में भी आती हो, या फिर आपका जो रूम है वो हॉल से अटैच हो और हॉल में भी फ़ैन चल रहा हो, तो इसलिए मैं टेस्ट करने वाला हूँ। गाइस, अब जो आपको साउंड सुनाई देने वाली है वो फ़ैन के साथ सुनाई देने वाली है। उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि जब भी आप कोई फ़ैन ऑन करते हैं, फिर आपके पास आसपास कोई भी टाइप की नॉइस आती है, तो आपको माइक में बोलने से पहले पाँच या दस सेकेंड आपको होल्ड रखना है, जिससे कि माइक क्या कि बाहर की जो भी सारी नॉइस है ना उसे कैप्चर कर लेता है। और जब भी आप बोलना स्टार्ट करते हो तो जो बाहर की नॉइस है उसे ये पकड़ लेता है, ईजिली वो नॉइस को ये रिड्यूस कर देता है और आपकी जो नॉइस कैंसिलेशन है वो इसी तरह वर्क करता है इस माइक में।
अब जो ये आपको ऑडियो सुनाई दे रही है फ़ैन के साथ दे रही है। वैसे मैं आपको बता दूं कि मैंने ये फ़ैन फुल पकड़ रखा है और वैसे मैं आपको बता दूं इसके पीछे एक रीज़न है कि हमारे यहाँ पर क्या है कि फ़ैन का कोई भी स्विच है नहीं कंट्रोल करने वाला, तो ये फ़ैन ऑब्वियसली हमेशा फुल पे रहने वाला है। सो गाइस कुछ इस तरह आपको ऑडियो सुनाई देती है फ़ैन के साथ। ये वाला जो टेस्ट था ना वो एक एक्सट्रीम लेवल का टेस्ट था, क्योंकि भैया हमारा जो ये वाला फ़ैन है वो काफ़ी ज़्यादा साउंड करता है। मैंने आज तक कोई भी ऐसा फ़ैन नहीं देखा जो इतनी साउंड करता हो। तो आप एक तरह से देख सकते हैं कि अच्छी बात है भैया, आपको एक अच्छा खासा टेस्ट मिल गया। और अब हम चलते हैं अपने अगले टेस्ट की ओर। हमारा जो अगला टेस्ट होने वाला है वो आउटडोर में होने वाला है, तो इसके लिए मैं आउटडोर में जाने वाला हूँ। और मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पर क्या कि वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं करने वाला, मैं यहाँ पर ऑडियो रिकॉर्ड करने वाला हूँ, क्योंकि मैं रहता हूँ गाँव में और यदि मैं वहाँ पर बाहर जाके वीडियो रिकॉर्ड करूँगा तो आसपास के सारे लोग इकट्ठे हो जाएंगे और मुझे देखेंगे भैया कौन सी मूवी की शूटिंग कर रहा है, तो हमें नाम तो बताए भैया, हमें भी देखनी है। तो इसलिए मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं करने वाला, इसलिए मैं आपको ऑडियो सबमिट कर देता हूँ। सो गाइस अब जो ये आपको ऑडियो सुनाई दे रही है आउटडोर की दे रही है, और वैसे तो एक काफ़ी अच्छी बात है यदि आप आउटडोर में शूटिंग करते हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं, तो आपके लिए एक अच्छी बात है कि आपको लाइटिंग वगैरह का सेटअप नहीं करना पड़ता और रूम में आपको वो करना पड़ता है। बट एक बात ये भी है कि बाहर की जो नॉइस है वो काफ़ी कैप्चर होती है। यदि आपके आसपास क्राउडेड एरिया है तो आपकी जो बाहर की नॉइस है वो ज़्यादा कैप्चर हो जाती है। जैसे कि फ़िलहाल मैं एक क्राउडेड एरिया के पास ही हूँ, तो इस तरह से आपकी जो ऑडियो आ रही है वो काफ़ी अजीब सी आ रही होगी। आपको बाहर की जो नॉइस है वो काफ़ी कैप्चर कर रहा होगा माइक, क्योंकि काफ़ी नज़दीक से जो बाइक वगैरह गाड़ियाँ वगैरह निकल रही है। सो ऐसे में आपको कुछ इस तरह की ऑडियो आउटपुट मिलता है। सो गाइस अब हम परफॉर्म करते हैं हमारा अगला टेस्ट, और इस टेस्ट में हम क्या करने वाले हैं कि मेरे पास एक सेकेंडरी डिवाइस है और इसमें क्या करना है, मैं गाने बजाने वाला हूँ और चेकआउट करते हैं कि आपको जो ऑडियो रिकॉर्ड होती है हमारे B Y M one mic में, उसमें किस तरह की आपको ऑडियो सुनाई देती है। और ये टेस्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि काफ़ी बार क्या होता है कि आपके आसपास डीजे चलता रहता है। और इंडिया में तो ये काफ़ी कॉमन है कि हर तीसरे दिन किसी ना किसी बंदे की शादी होती रहती है और आपके आसपास डीजे आलोक चलता रहता है। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ पर मेरे पास डीजे आलोक तो नहीं है, पर मैं यहाँ पर फिलहाल इस फ़ोन से ही काम निकालने वाला हूँ और ईजिली इसमें गाने चलाने वाला हूँ और देखते हैं किस तरह के आपको आउटपुट मिलने वाला है ऑडियो का। सो गाइस वैसे मैंने यहाँ पर डीजे आलोक तो नहीं चला रखा, उसका पीछे रीज़न है भैया कॉपीराइट वगैरह लगा देते हैं ये लोग, तो इसलिए मैंने डीजे आलोक तो नहीं लगा रखा, बल्कि एनसीएस के कुछ गाने चला रखे हैं और कुछ इस तरह का आपको ऑडियो आउटपुट मिलता है। यदि आपके पास डीजे चल रहा है तो भी ईजिली आपको कुछ इस तरह का आउटपुट मिलता है। वैसे मैंने यहाँ पर क्या किया हुआ कि ऑडियो काफ़ी ज़्यादा कर रखी है, लाउड कर रखी है, बट आपके आसपास मेरे को लगता नहीं है कि इतनी लाउड ऑडियो आएगी, क्योंकि मेरे को लगता है कि काफ़ी दूर दूर चलती है, क्योंकि शादी आसपास तो काफ़ी कम बार होती है, दूर दूर चलती रहती है। तो मैं यहाँ पर थोड़ी कम कर देता हूँ ऑडियो को। तो मेरे हिसाब से तो यहाँ पर कुछ इस तरह की आपको ऑडियो सुनाई देती है। यदि आपके आसपास गाना चल रहा है, कोई डीजे वगैरह चल रहा है, तो आप सुन सकते हैं कि आपको माइक में यदि आप आवाज़ आ रही है तो आप कमेंट करके बताइएगा कि कैसी आवाज़ आपको फिलहाल सुनाई दे रही है। सो गाइस अपन चलते हैं अपने नेक्स्ट टेस्ट की ओर।
अब जो हमारे जो टेस्ट होने वाले हैं वो इस पर डिपेंड है कि आप कौन सी कैमरा ऐप यूज़ करते वाले हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो भी आपने अभी तक वीडियो देखी है उसमें पूरी वीडियो में मैंने जो ऐप यूज़ की है वो मेरे फ़ोन की ऐप है। यहाँ पर जो प्री इंस्टॉल ऐप आती है ना अपने फ़ोन की कैमरा ऐप, उसी से मैंने ये पूरी वीडियो रिकॉर्डिंग करनी है और जो ऑडियो वो उसी से रिकॉर्ड हुआ है, कोई अलग से ऐप मैंने यूज़ नहीं किया। बट काफ़ी बंदे क्या है ओपन कैमरा ऐप यूज़ करते हैं और काफ़ी बंदे रैकफोर्ज टू ऐप यूज़ करते हैं। यहाँ पर यदि इन ऐप की बात करें तो इनकी जो ऑडियो क्वालिटी आती है, जो आउटपुट आता है उसमें इससे थोड़ा डिफरेंट होता है, मतलब थोड़ा थोड़ा इन ऐप्स में डिफरेंस मिलता है। यदि आउटपुट यदि सेम माइक से निकालते हो तो भी आपको थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। सो इसका बेस्ट रिजल्ट देखने के लिए क्या करता हूँ कि मैं यहाँ पर कुछ क्लिप प्ले कर देता हूँ। देखो कैसे देख रहे हैं मुझे और कैसे देख रहे हैं वीडियो को, और सब्सक्राइब नहीं करना है, नहीं नहीं सब्सक्राइब तो करना नहीं है, बाकी जो बेल आइकन दिया गया है नीचे वो तो ऐसे ही दिया गया है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे, सब्सक्राइब नहीं करके जाना है। अब जो ये आपकी ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है ये रेकफोर्ज नाम की एक ऐप आती है रेकफोर्ज टू, और उस ऐप से रिकॉर्ड हो रही है। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो किसी भी तरह से स्पॉन्सर नहीं है, ये ऐप मैं आपको पर्सनली से बता रहा हूं क्योंकि मैं पर्सनली ये ऐप यूज़ करता हूं और काफ़ी अच्छा आउटपुट निकाल के देती है, इसलिए मैं बोला हूँ कि बोया के माइक के साथ यदि आपको सिर्फ ऑडियो रिकॉर्ड करनी है तो ये ऐप यूज़ कर सकते हैं आप। सो गाइस अभी तक हमने काफ़ी सारे टेस्ट किए और उनका जो रिजल्ट है वो आपके सामने आप इजीली कंपेयर कर सकते हैं एक एक टेस्ट को बार बार वीडियो रिवाइंड करके। वैसे मैं आपको बता दूं कि इस टेस्ट में मैं एक वीडियो रिकॉर्डिंग और डालने वाला था। फिलहाल क्या है कि एक कुत्ता बाहर भौंक रहा है और ये मेरे पास काफ़ी बार होता है मेरे साथ कि जब भी मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ, मैं ऑब्वियसली नाइट में रिकॉर्डिंग करता हूँ और काफ़ी बार कुत्ते बाहर भौंकते रहते हैं, तो वो काफ़ी बार जो साउंड है कुत्तों की वो काफ़ी बार कैप्चर हो जाती है माइक में और काफ़ी बंदों ने कमेंट भी किया है। बट फिलहाल वो कुत्ता चुप हो गया है, वो बोल रहा है कि नहीं मेरे को रिकॉर्डिंग वगैरह नहीं करवानी है, तो नहीं करते हैं उसकी रिकॉर्डिंग। और यदि आपको ये माइक परचेज करना है BOYA BY M1, तो इसके लिए मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, आप जाके चेकआउट कर लेना। और गाइस मिलते हैं अगले किसी वीडियो में अगले किसी टेक या टेक न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए पीस आउट।